Hello student, this is Abhishek Pandey, your agriculture mentor, और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Agripoo पे। ठीक है, तो आज के हम लोग इस लेक्चर में ये पढ़ेंगे कि agriculture meteorology का हम लोग उसमें फर्स्ट पार्ट में हम लोग ये पढ़े थे कि climatology क्या है, meteorology क्या होती है और weather और climate में डिफरेंट क्या है। ठीक है, तो आज के हम लोग इस लेक्चर में ये पढ़ने वाले हैं एग्रीकल Agricultural Meteorology है क्या, ठीक है, एग्री Agriculture Meteorology का इम्पोर्टेंस एंड scope क्या है। ठीक है, तो चलिए आज के इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ क्या लिखा है, J W Smith 1916 has defined agriculture meteorology as meteorology in its relation to agriculture. तो जे डब्ल्यू स्मिथ 1916 में डिफाइन किए कि agriculture meteorology जो है वो meteorology है रिलेट कर रहा है agriculture से। मतलब जो meteorology हम लोग पढ़े थे लोअर एटमॉस्फेयर की जो स्टडी जो भी हम लोग पढ़ रहे थे, लोअर एटमॉस्फेयर की जो स्टडी उसमें हम लोग पढ़ रहे थे कि जो ट्रोपोस्फियर और जितने भी weather फेनोमिना हैं कैसे रिलेट करते हैं, वो agriculture से कैसे रिलेट कर रहा है, ये होता है agriculture meteorology. बहुत सिंपल डिफाइन किए इन्होंने। ठीक है, meteorology in its relation to agriculture, एक प्रकार का meteorology जो कि agriculture से रिलेट करता है। ठीक है, it can be defined as science investigating meteorology, climates and hydrologic condition which are significant to agriculture. ठीक है, तो ये क्या हो सकता है, इसको हम डिफाइन इस तरह भी कर सकते हैं कि एक प्रकार का साइंस है जो इन्वेस्टिगेट करता है meteorology को, climate को और हाइड्रोलॉजिक कंडीशन। हाइड्रोलॉजिक कंडीशन का मतलब क्या है कि जो भी हाइड्रोलॉजिकल साइकिल का मतलब, जैसे आप लोग पढ़े थे वाटर साइकिल, तो वाटर रिलेटेड फेनोमिना जो है जिसमें इवापोरेशन आता है, ट्रांसपीरेशन आता है, इवेपो ट्रांसपीरेशन आता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम लोग उसमें देखते हैं और which are significant, जो इसका कि agriculture में महत्व है। जैसे कि अगर इवेपो ट्रांसपीरेशन रेट ज़्यादा होगा तो पौधा का जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है उतना अच्छा नहीं हो पाएगा। ठीक है, इवेपो ट्रांसपीरेशन का मतलब अगर सरफेस से भी पानी का लॉस हो रहा है और पानी पौधे के वायवीय भागों से भी पानी, पानी का लॉस हो रहा है। वायवीय भागों का मतलब aerial part of the plant, जैसे रू, रूट को छोड़ के जितने भी स्टेम से लेके फ्लावर, फ्रूट और बाकी सबसे पानी का जो लॉस हो रहा है उसे हम ट्रांसपीरेशन कहते हैं। ठीक है, इतना बात समझ में आ गई। ठीक है, आगे चलते हैं। In short, agriculture meteorology is the applied branch of meteorology. तो meteorology, agriculture meteorology क्या है, ये एक meteorology का पार्ट है। Meteorology का क्या है, ब्रांच है, पार्ट है, ठीक है, which deals with the relationship between climate, weather and life and growth of the cultivated plants and animal. जो कि डील्स क्या करता है, climate का पौधे से क्या रिलेशन है, weather का पौधे के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट और उनके लाइफ में कौन-कौन से प्रभाव आते हैं, उससे रिलेटेड वो, अ, हम लोग स्टडी उसमें करते हैं। जैसे कि अगर अभी हम बताए थे कि अगर हम शिमला में चले गए और शिमला में हम राइस लगा रहे हैं तो क्या राइस ग्रोथ करेगा? नहीं। पैडी ग्रोथ करेगा? नहीं, क्योंकि शिमला का जो एटमॉस्फेरिक कंडीशन है वो कुछ और है। शिमला का जो एटमॉस्फेरिक कंडीशन है वो कुछ और है, वहाँ का टेम्परेचर कम है, वहाँ की ह्यूमिडिटी भी कम है, ठीक है, वहाँ सोलर इंटेंसिटी भी कम है, तो वहाँ वही पौधा ग्रो करेगा जिसकी रिक्वायरमेंट ठंडी, अ, सीज़न वाली है, ठीक है, कोल्ड सीज़न वाली है, तो वैसे ही पौधे हम वहाँ लगाएँगे। तो agriculture meteorology यही सब बताता है कि हमको किस जगह पे कौन सी पौधे लगानी है, उसकी वाटर रिक्वायरमेंट कितनी है, उसकी स-, अ, टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट कैसी, ऑप्टिमल टेम्परेचर कितना होना चाहिए, ठीक है, सॉइल मॉइस्चर में, अ, जो अवेलेबिलिटी है वो कैसी होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें हम लोग agriculture meteorology में देखते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ जो agriculture meteorology है वो father of agriculture meteorology L A Ramdas को कहते हैं, ठीक है, L A Ramdas in India. कभी-कभी वन नंबर में पूछा जाता है तो हम यहाँ बता दे रहे हैं एल ए रामदास। मेरा अभी पेन आया नहीं है, ठीक है, तो इसलिए हम ज़्यादा लिख नहीं पाएँगे, लेकिन कोशिश करते हैं। एल ए, क्या एल ए रामदास, क्या रामदास ये इन इंडिया के हैं, किसके हैं, इंडिया के हैं। और फादर ऑफ उसका देखा जाए, ठीक है, फादर ऑफ, uh, meteorology देखा जाए तो फादर ऑफ meteorology जो आपको पता है एरिस्टोटल है, ठीक है। अब डिपेंड करता है, अब दूसरा चीज़ है father of, uh, uh, meteorology in India, तो ये कोई साहा करके हैं, ठीक है, अ, उनको भी आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं, now moving to the next slide, importance and scope of meteorology in agriculture. तो क्या इंपॉर्टेंस, ये पाँच नंबर में क्वेश्चन आ जाता है, श्योर है कि ये आएगा ही आएगा आपके मिड टर्म में। तो क्या scope है और इम्पोर्टेंस है। Weather and climate is a source and considered as basic input और resources in agriculture planning. Every plant process related with growth, development and yield of a crop is affected by weather. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, weather और जो climate है वो एक बेसिक इनपुट माना जाता है हम agriculture प्लानिंग में। जैसे एक किसान है वो खेती करने जा रहा है, लेकिन उसके लिए अगर देखा जाए तो सबसे बेसिक चीज़ क्या है, weather और climate का होना। अगर एक समान weather है, एक अनुकूल weather है, तो प-, जो सीड वो बो रहा है उसका जो जर्मिनेशन है और आगे की फर्दर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की प्रोसेस है क्रॉप्स की, वो बहुत अच्छी होगी और एक यील्ड भी बहुत अच्छा उसको मिलेगा, उसको जो उपज मिलेगा वो भी बहुत अच्छा मिलेगा। लेकिन अभी अगर हम देखा जाए कि हम सीड बोए और एक एडवर्स कंडीशन हो गई है, बहुत ज़्यादा वाटर लॉगिंग हो गया है, बहुत एडवर्स एक्सट्रीम वेदर कंडीशन है, तो क्या वो पौधा ग्रोथ कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो ये agriculture meteorology का एक बहुत बड़ा इम्पॉर्टेंट है और स्कोप भी है कि इसमें हम तरह तरह के प्लांट्स को कैसे हम उनको कौन सा वेदर, अ, मतलब वेदरिक कंडीशन देना है, एटमॉस्फेरिक कंडीशन देना है, ये पता लगा पाते हैं। ठीक है, तो with growth and development and yield of a crop is affected by weather. अगर वही वेदर एडवर्स होगा तो उसकी जो क्रॉप की यील्ड है वो भी अफेक्टेड होगी। ठीक है, इतना समझ में आ गया। सेकंड पॉइंट पढ़ते हैं। Similarly every farm operation such as ploughing, harrowing, land preparation, weeding, irrigation, manuring, spraying, dusting, harvesting, threshing, storage and transport of a farm produce are affected by weather. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अभी हम बताएँ कि फार्म, उम, जो ऑपरेशन है, जैसे कि जो खेत पे जो भी हम ऑपरेशन कर रहे हैं, फार्म रिलेटेड ऑपरेशन जो भी हम कर रहे हैं, वो क्या होता है, उसमें क्या होता है, जैसे मान लेते हैं हम सीड बोए, हम सीड बोए और सीड से एक पौधा तैयार हो गया, यील्ड मुझे अच्छी खासी मिल गई है, गेहूँ का बीज हम बोए थे और मुझे 25 से 30 कुंतल पर हेक्टेयर गेहूँ मिल गया। अब उस गेहूँ को तो हम अचार डालेंगे नहीं, हम उसको क्या करते हैं, उसकी हम हार्वेस्टिंग करते हैं, फिर थ्रेसिंग करते हैं। थ्रेसिंग करने के बाद उनको हम, आ, सैक में, आ, पैकेजिंग करते हैं। उसके बाद हम उसकी क्या करते हैं, तो, आ, फैक्ट्री में ले जाते हैं, उसकी ग्रेडिंग करते हैं। ग्रेडिंग के बाद अलग-अलग मार्केट में उसको बेच देते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम करते हैं। ये तो रही बात पोस्ट हार्वेस्ट टेक्निक की। लेकिन अगर हम in farm on farm agriculture practices की बात करें तो जैसे कि उसमें प्लाइंग है, ठीक है, कब जुताई करनी है, हैरोइंग है कि इंटरकल्चरल ऑपरेशन कैसे करना है, जैसे वीडिंग है, हरोइंग है, ये सारी चीज़ें, लैंड प्रिपेयर कैसे करना है, इरिगेशन कैसे करना है, इरिगेशन सिंचाई कब देनी है, मैन्योरिंग कब करनी है, ठीक है, मैन्योरिंग का सही समय है कि नहीं, ठीक है, कैसे टॉप ड्रेसिंग में करना है कि ऐसे ही ब्रॉडकास्टिंग के थ्रू कर देना है, ठीक है, या रूट में देना है, ठीक है, स्प्रेइंग कैसे करनी है, इंसेक्टिसाइड की डस्टिंग करनी है कि नहीं करनी है, हार्वेस्टिंग, ये सारी टेक्निक हम वेदर से देखते हैं, वेदर से अफेक्ट होते हैं। अगर वेदर ठीक है तो हम करेंगे डस्टिंग, अगर वेदर की हवा बहुत ज़्यादा तेज़ चल रही है, विंड वेलोसिटी बहुत ज़्यादा तेज़ है, तो वहाँ डस्टिंग हम कर पाएंगे? पता चला हमको इस लीव्स पे डस्ट करना था, अ, मतलब वीडीसाइड। डस्टिंग का मतलब क्या है, एक प्रकार का पाउडर फॉर्म में इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड होते हैं जिनको हम क्या करते हैं, स्प्रे करते हैं और वो एक पत्ती के ऊपर एक लेयर बना देता है वाइट कलर का पाउडर का, तो वही है डस्टिंग। ठीक है, स्प्रेइंग में थोड़ा सा लिक्विड होता है, लिक्विड के तरह हम स्प्रे करते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें क्या है, वेदर से, अ, अफेक्ट हो रही है। मतलब अगर वेदर मेरा ठीक है तो भैया बहुत अच्छी बात है। तो इसमें क्या होता है कि लिखा रहता है, जब आप, अ, मतलब पढ़ोगे, आपको जब पढ़ाया जाएगा वीड मैनेजमेंट, तो उसमें बताया जाता है कि ये सारे फैक्टर भी हैं जो आपके पेस्टिसाइडल स्प्रे और जो इंसेक्टिसाइडल स्प्रे आप कर रहे हैं या क-, अ, इन-, इंसेक्टिसाइडल जो ऑपरेशन आप अडाप्ट कर रहे हैं उसको रेगुलेट करते हैं, उसको अफेक्ट करते हैं। अभी बहुत ज़्यादा हवा चलेगी तो आप क्या वो वीडीसाइड उस पौधे पे गिर पाएगा? पता चला गिरना, गिरने वाला था इस वाले पेड़, पेड़ पे आपको गिराना था, इस वाले पौधे पे गिराना था, लेकिन हवा के कारण वाला दूसरे पौधे पे चला गया जो कि पहले से हेल्दी था। तो ये सारी चीज़ें अफेक्ट करती हैं। Now moving to the next slide, characterization of agriculture climate. तो देखिए इसमें हम लोग कैरेक्टराइजेशन करते हैं agriculture climate का, जैसे कि for determining crop growing season, solar radiation, air temperature, precipitation, wind, humidity etcetera are the important climatic factor on which the growth, development and yield of a crop depend. देखिए तो यही चीज़ें कैरेक्टराइज कर देते हैं हम agriculture को climate के अनुसार। जैसे कि हम अभी बताएँ कि र-, अ, जो वीट है, वीट को हम रबी सीज़न में गो कर, ग्रो करते हैं, ऐसा नहीं है कि खरीफ सीज़न में करते हैं। क्यों? क्योंकि वीट की जो रिक्वायरमेंट है सीड जर्मिनेशन के टाइम, उस समय उसको क्या चाहिए, बहुत ठंडा एनवायरनमेंट होना चाहिए। तो जब हम अक्टूबर, अ, नवंबर के लास्ट में या दिसंबर के फर्स्ट वीक में हम सोइंग करते हैं, उसमें टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम होता है, तो जिसके कारण मतलब 18 से 22 डिग्री सेल्सियस जो होता है वो ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है। मैच्योरिटी के टाइम इसका जो टेम्परेचर होना चाहिए वो 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास होना चाहिए, जो कि होता है अब कटाई होते होते मार्च तक पहुँच जाता है। लेकिन अगर हम उसी को हम अभी खरीफ सीज़न में बोएँ तो हो पाएगा, क्योंकि 35 से 38 डिग्री सेल्सियस है या 40 डिग्री कहीं कहीं सेल्सियस है, तो उस समय वो नहीं हो सकता है। तो उससे हमको ये पता चलता है agriculture meteorology के हेल्प से कि किस पौधे को कौन सी weather रिक्वायरमेंट है, कैसा टेम्परेचर की ज़रूरत है। ठीक है, सोलर रेडिएशन कितना होना चाहिए, टेम्परेचर कितना होना चाहिए, प्रेसिपिटेशन बारिश की रिक्वायरमेंट कितनी है, ठीक है, विंड वेलोसिटी कैसी होनी चाहिए, ह्यूमिडिटी कितना होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हम weather रिलेटेड फेनोमिना जो भी है उसी पे क्रॉप की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट डिपेंड करती है। तो ये इसका एक इम्पॉर्टेंट हो गया। Crop planning for stability in production. तो देखिए क्रॉप प्लानिंग अगर देखा जाए कि स्टेबिलिटी इन प्रोडक्शन में क्या है कि, अ, to reduce risk of crop failure, failure on climatic part so as to get stabilize yields even under weather adversity, suitable crops, cropping pattern, contingent cropping planning can be selected by considering water requirement of crop, effective rainfall and available soil moisture. कहने का मतलब यहाँ यही है पूरी तरीके से अगर हम फिर से समझाने की कोशिश करें तो अगर हम agriculture meteorology को ध्यान में रख के अगर हम कोई क्रॉप लगा रहे हैं, ठीक है, जैसे कि हमको पता है, अब हमें पता चल गया है कि जो वीट है, वीट की सोइंग हमको रबी सीज़न में करना है, तो उसका जो फेलियर की चांस है, क्रॉप फेलियर की चांस है, वो कम हो जाएगा। हमको पता है कि हमको अगर, अ, जो वीडीसाइड स्प्रे करना है वो स्प्रेयर के थ्रू करना है, दिन के टाइम करना, मतलब सूर्य अस्त के बाद करना है, तो वो मेरे लिए बेनिफिशियल है। तो इसका मतलब यही है। और सूटेबल ठीक है। क्रॉपिंग पैटर्न अगर हम करते हैं, जैसे इंटरकल्चरल आप कर सकते हैं, इंटर क्रॉपिंग हम कर रहे हैं तो वो हमारे लिए बेनिफिशियल होता है, ठीक है। और अगर हम क्रॉप रिक्वायरमेंट को ध्यान में रख के करें और रेनफॉल को देखते हुए करें तो और सॉइल मॉइस्चर अवेलेबिलिटी को देख के क्रॉप प्लानिंग करें तो मेरे लिए ठीक रहेगा, ठीक है। CropManagement. Management of crop involves various form of operation such as sowing, fertilizer application, plant protection, irrigation, scheduling, harvesting, etc. can be carried out on the basis of specially tailored weather support. For this, the use of operational forecast available from agriculture meteorology adverse, advisory is made. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल देखिए, कहने का मतलब क्या है, CropManagement की अगर बात करें तो क्रॉप को कैसे मैनेज करना है मुझे, जैसे कि उसमें कब हमको सोइंग करनी है, फर्टिलाइज़र कब हमको स्प्रे करना है, प्लांट को कैसे हमको प्रोटेक्ट करना है। जैसे प्लांट प्रोटेक्ट में जैसे आ जाते हैं इंसेक्ट एंड पेस्ट मैनेजमेंट आ जाता है कि उसमें आप कौन सा कल्चरल ऑपरेशन करेंगे, आप, आप बायोलॉजिकल के थ्रू जाएंगे, आप केमिकल के थ्रू जाएंगे, आप मैकेनिकल के थ्रू जाएंगे, ठीक है, वो सारी चीज़ें। इरिगेशन शेड्यूलिंग, कब कब आपको इरिगेशन देना है, ठीक है, सुबह देना है कि शाम को देना है, कितने दिन बाद देना है, सीड सो करने के 20 दिन बाद देना है कि 25 दिन बाद देना है कि 30 दिन बाद देना है, अलग-अलग क्रॉप का अलग-अलग होता है। हार्वेस्टिंग कब करनी है, तो ये सारी चीज़ें हम CropManagement के अंदर देखते हैं। और ये सारी चीज़ तभी पॉसिबल है जब मुझे एक agriculture meteorology, मेटियोलॉजिस्ट बताएगा कि भैया इस क्रॉप में इतने दिन बाद अगर आप इरिगेशन देते हैं तो आपके क्रॉप का जो यील्ड है वो इतना हो जाएगा। अगर आप लेट करते हैं तो वो उसके ऊपर एडवर्सली उसका इफेक्ट देखने को मिलेगा और आपकी क्रॉप यील्ड कम हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो देखिए इसमें बहुत सारे देखिए, और ये सारी चीज़ें जो, अ, ऑपरेशनल फोर, फोरकास्ट होती है, वेदर फोरकास्टिंग होती है, वो एग्रो meteorology एडवर, एडवर्ड, अ, सॉरी, एडवाइजरी के द्वारा आपको बताई जाती है। जैसे वीडिंग, हैरोइंग, मल्चिंग। तो वीडिंग कब करनी है, हैरोइंग कब करनी है, या मल्चिंग कब करनी है। मल्चिंग किस लिए होती है? मल्चिंग सॉइल वाटर कंजर्वेशन, मतलब सॉइल मॉइस्चर, अ, रिटेंशन को रोकने के लिए, जैसे सॉइल में जो नमी है उसको बनाए रखने के लिए हम मल्चिंग करते हैं। मल्चिंग में होता क्या है, कोई भी मटेरियल, चाहे वो प्लास्टिक का हो, चाहे वो वीड का हो, चाहे वो पेपर का हो, वो सॉइल के ऊपर हम बिछा देते हैं, जिसके कारण सॉइल के मॉइस्चर जो रिटेंशन है, अगर वो इवेपोरेट होकर ऊपर भी जा रहे हैं तो वो एक पन्नी के द्वारा रुके रहेंगे और फिर से सॉइल में एब्जॉर्ब हो जाएंगे, तो वो मल्चिंग है, ठीक है।
तो ये क्या है, are under, undertaken during the dry spells forecast. तो ये ड्राई स्पेल फॉरकास्ट में होता है। Fertilizer application is advisable when rainfall is, देखिए अभी बता ही रहे थे ना हम, फर्टिलाइज़र तभी आपको स्प्रे करना है जब रेनफॉल नॉट हैवी ना हो, ठीक है, और wind speed 30 kilometre per hour से कम हो, soil moisture is between 30 से 80% होगा, तभी आपको फर्टिलाइज़र एप्लीकेशन करना है। देखिए अभी यही सब बात स्टार्टिंग में हम आपको बता रहे थे ना कि कब कब करना है, कैसे करना है, विंड वेलोसिटी इतनी नहीं होनी चाहिए, इतनी होनी चाहिए, तो देखिए वही सारी चीज़ें लिखी हुई है। तो अब ये डेटा आपको याद रखना है कि फर्टिलाइज़र तभी अप्लाई करनी है जब ज़्यादा बारिश ना हो, wind velocity 30 kilometre per hour से कम हो और सॉइल मॉइस्चर जो रिटेंशन है वो 30 से 80% हो। स्प्रेइंग डस्टिंग कब करनी है, is undertaken when there is no rainfall, जब एकदम जरा सा भी बारिश ना हो, सॉइल मॉइस्चर 90% हो और विंड स्पीड 25 किलोमीटर पर आवर से कम हो। ठीक है, बात समझ में आ रही है। Now moving to the next slide, एक मिनट, क्रॉप मॉनिटरिंग, ठीक है, क्रॉप मॉनिटरिंग की बात हम लोग करेंगे। यहाँ देखिए लिखा है to check crop health and growth performance of a crop suitable meteorological tool, ठीक है, such as crop growth models, water balance technique और remote sensing etcetera can be use. ठीक है, क्रॉप मॉनिटरिंग, आप क्रॉप को कैसे मॉनिटरिंग करती हैं ये करते हैं, ये भी agriculture Meteorology के अंदर आता है। और क्रॉप की आपकी हेल्थ देखना है आपको, क्रॉप को ये देखना है कि क्रॉप आपने जो लगाया है, जो आपने सीड सो किया है वो हेल्दी है कि नहीं, क्योंकि देखिए ये एक दिन एक दो दिन का काम नहीं होता है। आपने सीड बोया तो कम से कम आपको 3 महीना, 4 महीना, 2 महीना, 5 महीना तो इंतज़ार करना ही पड़ेगा उसके यील्ड के लिए। उस 3 महीने में बहुत सारे परिवर्तन होते हैं, कभी बारिश होगी, कभी धूप निकला होगा, कभी कोई जानवर आ जा रहा है अटैक करने के लिए, कभी इंसेक्टिसाइडल एंड पेस्टिसाइडल इफेक्ट वो उसमें देखने को मिल रहा है। तो इस चीज़ को देखने के लिए आपके अंदर क्रॉप हेल्थ को आपको बनाए रखने के लिए आप मॉनिटरिंग करते हैं। मॉनिटरिंग कैसे करते हैं, मेट्रोलॉजिकल थ्रू टूल की तरह करते हैं। जैसे क्रॉप ग्रोथ मॉडल्स है जिसको डोनाल्ड्स ने दिया था, वो बताता है कि इस समय पे इतना पानी का लेवल मेंटेन होना चाहिए आपके सॉइल में, ठीक है, सॉइल मॉइस्चर बना रहना चाहिए और ऐसे वो, वो चीज़ें हैं। और वाटर बैलेंस टेक्निक जो भी हम बता रहे हैं आपको, रिमोट सेंसिंग हुए हैं, कुछ सेंसर लगाए जाते हैं फील्ड के किनारे किनारे, जो कि ये ज़्यादा थोड़ा सा कॉस्ट इफेक्ट मतलब एक्सपेंसिव हो जाएगा, लेकिन ये रिसर्च पर्पस पे जो साइंटिस्ट होते हैं ये सारी चीज़ें करते हैं।
ठीक है, उसी को थोड़ा डिटेल में नीचे लिखा है, उसको हम लोग पढ़ लेते हैं। क्रॉप मॉडलिंग, क्या क्रॉप मॉडलिंग, तो क्रॉप मॉडलिंग एंड यील्ड, आप कह सकते हैं crop modelling and yield climate relationship. Yield और climate का क्या रिलेशनशिप है उसको देखते हैं। Suitable crop model device for the purpose of provide information और predict result about the growth and yield when the current and the past weather data is used. करने का मतलब यही है, क्रॉप मॉडलिंग में हम क्या करते हैं कि, अ, weather के जो पास्ट रिकॉर्ड हैं, जैसे, अ, एक पौधा मैंने वीट लगाया और वीट में हम पिछले साल ये देखे कि इस टाइम पे इतना सॉइल मॉइस्चर था, ग्रो, अ, टीलर्स की संख्या इतनी हो गई थी, क्रॉप हाइट इतनी हो गई थी, इंसेक्ट पेस्ट का, म, मतलब जो इफ़ेक्ट है वो बहुत, बहुत कम देखने को मिला था, इत-, इतने टेम्परेचर पे, इतने पानी रिक्वायरमेंट पे, इतनी विंड वेलोसिटी पे। तो ये सारी चीज़ें हम कलेक्ट करते हैं, उन्हीं का डेटा इस्तेमाल करके नेक्स्ट क्रॉप में हम ये सारी चीज़ें डेटा को यूज़ करके ही क्रॉप हम लगाते हैं। जैसे अब हम बोल देते हैं कि 21 दिन बाद इतना सॉइल में मॉइस्चर होना चाहिए, तो हम सॉइल मॉइस्चर देख के उसके बाद अगर ज़रूरत पड़ेगी तो इरिगेशन दे देंगे, अगर ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो इरिगेशन नहीं देंगे। दूसरी चीज़ हम करते क्या हैं कि अगर हमारे पास पास्ट वेदर रिकॉर्ड रहता है उसके अनुसार हम इंसेक्टिसाइड एंड पेस्टिसाइड इफेक्ट मतलब स्प्रे करेंगे या उनको हम यूटिलाइज करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हम क्रॉप मॉडलिंग या यील्ड climate रिलेशनशिप के थ्रू करते हैं। ठीक है, research in a crop climate relationship. तो क्रॉप climate रिलेशनशिप में क्या होता है, agriculture meteorology can help to understand crop climate relationship so as to resolve complexity of plant process in relation to its micro climate. तो देखिए जो, अ, रिसर्च होता है, agriculture meteorology होती है, वो आपको क्रॉप climate रिलेशनशिप के बारे में बहुत अच्छे से समझाती है। ये बड़े-बड़े जो कॉम्प्लेक्स, अ, प्रॉब्लम्स हैं प्लांट का, मतलब आप कह सकते हो कि उसके सीड से लेके यील्ड तक, उसको सॉल्व करता है रिसर्च meteorology, मतलब रिसर्च agricultural Meteorology. उसमें होता क्या है कि आप, अ, अ, जो रिसर्चर होते हैं वो क्रॉप के ऊपर रिसर्च करते हैं और उनके अनुसार जो डेटा निकल के आता है वही स्टैंडर्ड डेटा होता है और वही हम यूज़ करते हैं एज अ साइंटिफिक क्रॉपिंग में। ठीक है, now moving to the next slide, climate extremities. Climate extremities का मतलब क्या है कि, अ, जैसे फ्रॉस्ट है, फ्लड है, ड्रॉट है, हेल स्टॉर्म है, हाई विंड है, can be forecasted and crop can be protected. देखिए climate एक्सट्रीमिटी मतलब जब एक्सट्रीम कंडीशन हो गया, मैं बोले ना कि कुछ ऐसे कंडीशन जिसमें इंसान कुछ नहीं कर सकता, लेकिन उसमें होता भी क्या है, agriculture meteorology के थ्रू जो agriculture मेटियोलॉजिस्ट होते हैं वो क्या करते हैं, ऐसी एडवर्स कंडीशन आने से पहले ही एक एडवर्ड एडवर्स आप कह सकते हो फॉरकास्टिंग कर सक कर देते हैं कि वो बता देते हैं कि इस दिन से इस दिन के बीच में बहुत तेज़ बारिश होने की अनुमान है। एक प्रिडिक्शन वो लगाते हैं, एक प्रोबेबिलिटी बताते हैं, जैसे कि सूखा पड़ने वाला है, फ्रॉस्ट आने वाला है, बहुत ज़्यादा बाढ़ आने की संभावना है, हेल पड़ने वाली है, बहुत तेज़ हवाएँ चलेंगी, आंधी आएगा, तूफान आएगा, साइक्लोन आएगा। तो ये सारी चीज़ें बता देते हैं, जिसके कारण इन, अगर इंसान के बस की बात है, अगर ह्यूमन उसको प्रोटेक्ट कर सकता है अपने प्लांट को, तो प्रोटेक्ट कर लेता है और उसकी क्रॉप्स बच जाती है। अगर नहीं कर सकता, जैसे कि बाढ़ आने वाली है तो बाढ़ में तो ऐसा नहीं है कि अभी पौधा मैच्योर हुआ ही नहीं है कि काट ले, तो उस केस में तो लॉस होना ही होना है। लेकिन काफ़ी हद तक हमको ये चीज़ पता होने के बाद हम अपना कुछ पैसा बचा लेते हैं। जैसे मान लीजिए बाढ़ होने वाली है, एक हफ्ते बाद बाढ़ होने वाली है, तो तुम क्यों जाओगे अपने खेत में इंसेक्टिसाइड एंड पेस्टिसाइड स्प्रे करने, क्यों जाओगे तुम फर्टिलाइज़र स्प्रे करने, क्यों जाओगे तुम हेरोइन कल्टीवेटिंग करने, जिसके कारण कि तुम्हारा झूठ में पैसा का लॉस होगा। वैसे तो पौधा बचने वाला है नहीं, ठीक है, यील्ड अच्छी मिलेगी नहीं, तो क्यों जाओगे ये सब काम करने। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं तुम्हारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो रिड्यूस कर देता है। ठीक, Climate as a tool to diagnose soil moisture stress. तो climate जो होता है वो सॉइल मॉइस्चर स्ट्रेस को भी डायग्नोसिस करने में हेल्प करता है। अब कैसे करता है उसके बारे में हम लोग जान लेंगे, ठीक है। तो soil moisture can be exactly determined from the climatic water balance method, uh, which is used to diagnose the soil moisture stress, drought and necessary protective measures such as irrigation, mulching, application of anti-transpirant, uh, defoliation, thinning etc. can be undertaken. ठीक है, तो ये अभी हम बताएं कि सॉइल मॉइस्चर जो रिटेंशन होती है या सॉइल मॉइस्चर जो स्ट्रेस होता है वो एग्रो क्लाइमेटिक ना एग्रो मेट्रोलॉजी के थ्रू ही हम पता कर पाते हैं वाटर बैलेंस मेथड के <clears throat> थ्रू। तो इसमें क्या होता है कि अगर मुझे ये पता चल जाता है कि हमारे सॉइल में सॉइल मॉइस्चर की जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा कम है, तो हम वहाँ क्या करते हैं, इरिगेशन दे देते हैं, ठीक है, और मल्चिंग कर लेते हैं। मल्चिंग अभी बताए थे, any material which are which are spread over the surface of the soil so that their uh, water um, moisture availability can be maintained and remains uh, for a longer period of time is known as mulching. Uh, it may be plastic mulching, paper mulching, weed mulching, ठीक है, स्ट्रॉ मल्चिंग, इस तरह अलग-अलग मल्चिंग के टाइप्स हैं। तो मल्चिंग में आप कुछ भी बिछा दीजिए, जैसे पुआल बिछा दीजिए, प्लास्टिक बिछा दीजिए, तो वो मल्च हो जाता है, उससे सॉइल मॉइस्चर जो रहता है रिटेंशन बनी रहती है। अब हम एंटी ट्रांसपेरेंट भी यूज़ कर लेते हैं। एंटी ट्रांसपेरेंट में पीएमए है, फिनाइल मर्क्यूरिक एसीटेट है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें भी हम यूज़ करते हैं। एंटी ट्रांसपेरेंट के बहुत सारे टाइप्स हैं, स्टोमेटा क्लोजिंग टाइम है, स्टोमेटा ठीक है, एक फोलिएज क्रिएट कर लेते हैं। डीफोलिएज में एक प्रकार की लेयर पत्ती के ऊपर बना देते हैं, इस कारण उसका ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसपीरेशन ना हो, थिनिंग कर देते हैं पौधे की, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम करते हैं जिसके कारण कि सॉइल मॉइस्चर जो स्ट्रेस है वो पौधे का बना रहता है, ठीक है। तो I think this is the, this is the last slide, ठीक है। तो इसको हम लोग आज कंप्लीट करके ये लेक्चर इसी जगह हम लोग रोक देंगे, ठीक है। लाइफ स्टॉक प्रोडक्शन में भी agriculture meteorology का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। Livestock production is a part of agriculture, ये क्या है, एक प्रकार का agriculture का पार्ट है, ठीक है। द, एक minute, the set of favourable, ठीक है, the set of favourable and unfavourable weather condition for growth, development and production of livestock is livestock studies in agriculture meteorology. देखिए लाइफ स्टॉक प्रोडक्शन में कहने का मतलब क्या है, लाइफ स्टॉक प्रोडक्शन में क्या होता है, जितने भी कैटल फार्मिंग आप कर रहे हो, आप मिल्क प्रोसेसिंग भी कर रहे हो या आप पोल्ट्री फार्मिंग कर रहे हो, तो ये सारी चीज़ें लाइफ स्टॉक प्रोडक्शन में आते हैं। तो इसमें भी weather कंडीशन का एक बहुत बड़ा रोल है। अगर weather कंडीशन अच्छी नहीं होती है तो इंसेक्ट एंड पेस्ट जो इम्पैक्ट है वो बढ़ जाता है, जिसके कारण पौधे मतलब एनिमल्स के ऊपर उनका इफ़ेक्ट देखने को मिलता है और तरह तरह की डिजीज़ होती है। तो उसको हम agriculture meteorology के थ्रू उसमें पढ़ते हैं और उनको आ, कम करने की उनको कोशिश करते हैं, रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं। Thus to optimize milk production and poultry production. अभी बताएं मिल्क प्रोडक्शन और पोल्ट्री प्रोडक्शन में इसका यूज़ होता है। The climate normal are worked out and on the suitable breed can be evolve और otherwise can provide the congenial condition for existing breed. देखिए अगर ये सारी चीज़ें हम देख लेते हैं और उसके अनुसार अगर हम काम करते हैं तो हमको ब्रीडिंग में भी हेल्प मिलती है। मतलब जो हमारा एक एनिमल से जो उनकी बेबी होने वाले हैं उनकी उस उनमें कोई जेनेटिक इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता है, वो भी हेल्दी होते हैं एज अ मदर्स। और दूसरी तरफ जो भी अगर हमको कुछ जैसे वैक्सीनेशन प्रोग्राम करना है और मिल्क प्रोडक्शन टेक्निक पे ध्यान देना है, मिल्क की प्योरिटी पे भी ध्यान देना है, तो उस समय भी हमको क्लाइमेटिक का विशेष ध्यान रखना पड़ता है, weather का ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। तो ये भी एक agriculture meteorology का यूज़ है, ठीक है। अगर हमको agriculture meteorology का ज्ञान ना हो तो पता चला कि हमारे सारे जितने भी एनिमल्स हैं उसमें एक विशेष प्रकार का डिजीज़ हो जाएगा। Soil formation process depend on climatic factor. देखिए जो भी सॉइल फॉर्मेशन फैक्टर है उसमें आपको हम जब सॉइल साइंस पढ़ाएंगे उसमें डिटेल में आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। तो उसमें जो क्लाइमेटिक फैक्टर हैं जैसे कि टेम्परेचर है, उसमें क्लाइमेटिक फैक्टर होते हैं, नॉन क्लाइमेटिक फैक्टर होते हैं। तो क्लाइमेटिक फैक्टर में जैसे आता है टेम्परेचर, प्रेसिपिटेशन, ह्यूमिडिटी और विंड, ये सारे climate के फेनोमेना के थ्रू होते हैं, इसलिए इसको क्लाइमेटिक फैक्टर कहते हैं। तो temperature, precipitation, humidity and wind etcetera. Thus the climate is a major factor of in soil formation and development. तो इसके कारण agriculture meteorology में हम सॉइल फॉर्मेशन फैक्टर को भी ध्यान में देखते हैं कि किस टेम्परेचर पे सॉइल का फॉर्मेशन कितना अच्छा हो रहा है, प्रेसिपिटेशन कितना होगा कि सॉइल फॉर्मेशन रेगुलेट कर सकते हैं हम उसको, या उसको हम कहीं ना कहीं उसको ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम पढ़े। Agriculture meteorology होता क्या है, ठीक है, agriculture meteorology होता क्या है, ठीक है, और agriculture meteorology को डिफाइन, डिफिनेशन उसका देखें, इंपॉर्टेंस एंड scope देखें, क्या देखें, इंपॉर्टेंस एंड scope, उम, देखें, ठीक है, और ठीक है, इंपॉर्टेंस एंड scope देखें उसके, अ, सारे टोटल टेन पॉइंट थे, टेन पॉइंट मैंने डिस्कस कर दिया। और हम, हाँ, who is the father of meteorology in India, तो ये डॉक्टर मेघनाद साहा। तो अभी हम बता रहे थे डॉक्टर मेघनाद साहा को हम father of meteorology in India कहते हैं। Meteorology in the world Aristotle हैं। और agriculture meteorology in India की अगर बात करें, father of agriculture meteorology in India L A Ramdas. ये वन वर्ड्स में ज़रूर पूछा जाता है, फिर द ब्लैंक्स में दसों पॉइंट आप अगर इंपॉर्टेंट scope में आ जाता है तो लिख देते तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। मैंने काफ़ी हद तक कोशिश की है कि आपको कॉम्पैक्ट और कॉम्प्रिहेंसिव वे में बताया जाए। अभी तक आपने हमारे इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कीजिए, like button को प्रेस करिए, लास्ट तक लेक्चर को ज़रूर देखा करिए क्योंकि लास्ट तक आप लोग लेक्चर को नहीं देखते हैं, ठीक है। और शेयर करिए इस चैनल को जिससे कि दूसरे का भी भला हो सके। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye students.